कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा अब अपने अंतिम चरण में है। यात्रा के दौरान राहुल गांधी ने समाज के विभिन्न तबके के लोगों से मुलाकात की है। मजदूर से लेकर पूर्व सैनिकों तक ने यात्रा के दौरान राहुल गांधी से मुलाकात की। गणतंत्र दिवस के मौके पर कांग्रेस पार्टी ने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर एक वीडियो शेयर किया है, जो तेजी से वायरल हो रहा है। वीडियो में राहुल गांधी से मिलने वाले पूर्व सैनिकों ने अपने अनुभव शेयर किए हैं। देखिए वीडियो।
मुझे स्टार्टिंग में पीड़ा वही आई थी जो मैंने बताया कि मैंने उनको बोला कि मैंने दिमाग में ये था कि भाई मैं चलूंगा कैसे।
India is now extremely vulnerable. जो बॉर्डर पे हुआ है, सरकार को पूरे देश को बताना चाहिए और जो भी एक्शन हमें लेना है हमें आज शुरू करना है।
पूछने वाला कोई नहीं था, इसलिए हम लोग राहुल गांधी जी को हमारा जो मेमोरेंडम है, हमारा विनती जो है, उनका सामने रख दिया।
जो फौज में है, परिवार के साथ हम रहते हैं, वो परिवार दो करने के लिए कोशिश कर रहा है। आपका नारा वही है, हिंदुस्तान को दो कर रहा है। इसी तरह फौज में भी दो करने का चाहता है।
फौज में हिंदू, मुसलमान, क्रिश्चियन कोई नहीं है, एक ही प्लेट में सब भाषा खाना खाता है।
स्वतंत्रता के पहले जो हुई थी उसके बाद शायद ये सबसे बड़ा मार्च हिंदुस्तान में अभी किया जा रहा है।
इससे पहले भारत जोड़ो यात्रा के दौरान कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने दिग्विजय के सर्जिकल स्ट्राइक को लेकर दिए गए बयान पर अपनी प्रतिक्रिया दी थी। तब राहुल ने कहा था, जो दिग्विजय सिंह ने कहा है उससे मैं बिल्कुल सहमत नहीं हूं। हमारी आर्मी पर हमें पूरा भरोसा है। अगर आर्मी कुछ करे तो उन्हें सबूत देने की जरूरत नहीं है। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में पूर्व army chief general Deepak Kapoor शामिल हुए थे। जनरल दीपक कपूर के अलावा सेना के कई पूर्व अफसर भी राहुल गांधी के साथ कदम से कदम मिलाते नजर आए थे। पंजाब में भारत जोड़ो यात्रा के दौरान पूर्व सैनिक आरक्षण संघर्ष समिति के प्रतिनिधियों ने राहुल गांधी से मिलकर आरक्षण की समस्या का समाधान करने की मांग की थी। सीकर से कमांडो दुष्यंत कुमार, झुंझुनू से सत्येंद्र मांझू और चूरू से गंगाधर नैन ने राहुल गांधी से मुलाकात की थी।